Everyone, this is Professor MH और today in this video we will discuss how to calculate interest amount in hire purchase. तो हायर परचेज के अंदर लास्ट वीडियो में हम लोग ने बेसिक इंट्रोडक्शन, फिर कैलकुलेशन ऑफ कैश प्राइस देखा था। अब हम लोग देख रहे हैं कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट। धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं इसके एडवांस लेवल पे। पहले इंट्रोडक्शन था, कैश प्राइस का कैलकुलेशन, अब इंटरेस्ट का कैलकुलेशन, फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे इसकी जो भी जर्नल एंट्रीज होंगी वो कैसे बनाते, कैसे प्रिपेयर करते और कैसे उसको याद रखना है, वो हम लोग देखने वाले हैं। तो let's start with calculation of interest. Hire purchase के अंदर इंटरेस्ट अमाउंट कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो दो तरीके से हम लोग हायर परचेज में इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हैं। मतलब दो तरीका नहीं है, मतलब दो सिचुएशन है कि जब अगर इंटरेस्ट रेट दिया है, जब इंटरेस्ट रेट दिया है तो कैसे निकालेंगे, और जब इंटरेस्ट रेट नहीं दिया है तो कब, तब कैसे निकालेंगे, that we will see. Just a minute. Yes, तो calculation of interest amount in hire purchase when interest rate is given, अगर इंटरेस्ट रेट दिया है तो कैसे निकालना है, और अगर इंटरेस्ट रेट नहीं दिया है तो कैसे इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, वो हम लोग को देखना है। ठीक है, तो इंटरेस्ट रेट दिया है, इट इज वेरी सिंपल, लेकिन आपको मैंने बता दिया कैश प्राइस निकालने के लिए एक फॉर्मेट बताया था, वही फॉर्मेट यूज करके हम लोग यहाँ पे देखेंगे, लेकिन उसको लॉजिकल तरीके से देखना है कि इसका इंटरेस्ट कैलकुलेशन कैसे होता है। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे पहला, when interest rate is given, interest rate अगर दिया है तो हायर परचेज के अंदर इंटरेस्ट कैसे निकाला जाता है। तो let's start when interest rate is given. तो इसका शॉर्टकट जो फॉर्मूला है कि इंटरेस्ट इज इक्वल टू जो भी आपका हायर परचेज प्राइस होगा उसके अंदर से कैश प्राइस माइनस करो तो इंटरेस्ट आ जाएगा। आपको पता होना चाहिए जो हायर परचेज प्राइस होता है इसके अंदर दो पार्ट होते हैं, एक होता है कैश प्राइस और दूसरा होता है इंटरेस्ट। तो अगर आपने कैश प्राइस हटा दिया तो इंटरेस्ट ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। तो ये तो शॉर्टकट हो गया, लेकिन शॉर्टकट याद नहीं रहेगा, लॉजिक कैसे याद रखना है वो हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन देखेंगे, और हाँ एचपीपी देखो यहाँ पे दिया है down payment and all instalment करके। एग्जाम्पल के थ्रू हमें समझ में आएगा। कैश प्राइस कितना है, 80,000 दिया है। डाउन पेमेंट कितना दिया है, 21,622, इक्वल Instalment 15,400, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 10,000, sorry rate of interest is 10%। तो ये क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन के हिसाब से आपको क्या निकालना है, इंटरेस्ट निकालना है। इंटरेस्ट यहाँ पे लिखा नहीं है, लेकिन आपको क्या निकालना है, इंटरेस्ट कितना है। तो इंटरेस्ट निकालने के लिए आपके पास कैश प्राइस ऑलरेडी 80,000 दिया है, डाउन पेमेंट आपको पता है कि स्टार्टिंग में इतना दिया, और 5 इक्वल Instalment 5 दिया है 15,400।
तो आ, और इंटरेस्ट रेट है टेन परसेंट, तो इंटरेस्ट कैसे निकलेगा वो हम लोग देखते हैं। तो इसके लिए फॉर्मेट ड्रॉ करना पड़ेगा। फॉर्मेट कुछ होगा इस तरीके से। सबसे पहला हम लोग को जो डेटा दिया है वो लिख लेंगे। तो ये डेटा हम लोग के पास है कि कैश प्राइस है सामने वाले का, एमआरपी है एटी थाउजेंड, स्टार्टिंग में हम लोग ने डाउन पेमेंट कितना किया ट्वेंटी वन सिक्स ट्वेंटी, और पांच बार इतना और पे करेंगे, बराबर है, पांच टाइम पंद्रह हज़ार चार सौ पे करेंगे। तो यहाँ पे आपका लॉजिकल तरीके से आ जाएगा। देखो मैं बताता हूँ, डाउन पेमेंट कितना कर रहे हो आप, ट्वेंटी वन सिक्स डबल टू, बराबर है। कितना पे कर रहे हो आप, ट्वेंटी वन सिक्स डबल टू कर रहे हो, और पांच Instalment कर रहे हो, इसका मतलब fifteen four hundred into five कितना होता है, सेवेंटी सेवन थाउजेंड। मतलब टोटल आप कितना पे करोगे, तो टोटल आप पे करोगे, टोटल आप पे करोगे twenty one six double two plus seventy seven thousand, मतलब टोटल आप कितना पे करने वाले हो, टोटल कितना पे करने वाले हो, ninety eight six double two पे करने वाले हो, करने वाले हो कि नहीं करने वाले हो। तो अब ये ninety two six double two है और आपका ओरिजिनल कैश प्राइस कितना है, कैश प्राइस, कैश प्राइस आपका दिया है एटी थाउजेंड। तो एटी थाउजेंड आया, मतलब ज्यादा कितना पे कर रहे हो आप, अठारह हजार सिक्स ट्वेंटी टू पे कर रहे हो। तो अठारह हजार सिक्स ट्वेंटी टू आपका ये क्या हो गया, टोटल इंटरेस्ट हो गया। क्या हो गया आपका ये टोटल इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट कुछ इस तरीके से निकाला जाता है। अब लेकिन ये अठारह हजार सिक्स ट्वेंटी टू आप पांच Instalment में पे कर रहे हो ना, तो ये तो टोटल इंटरेस्ट आ गया, ये समझ में आया। लेकिन हर एक Instalment पे कितना इंटरेस्ट पे कर रहे हो वो निकालना भी जरूरी है, राइट। ये समझ में आया। आपने डाउन पेमेंट कितना किया, twenty one six double two पे किया, वेरी गुड। Instalment कितना पे कर रहे हो, पंद्रह हज़ार चार सौ, तो पांच बार पे करोगे तो पंद्रह हज़ार चार सौ इंटू फाइव, तो आपको मिलेगा कितना, सेवेंटी सेवन थाउजेंड। तो टोटल आप कितना पे कर रहे हो, ninety eight six double two पे कर रहे हो, और ओरिजिनल उसका एमआरपी कितना, एटी थाउजेंड का, मतलब एटी थाउजेंड के ऊपर कितना पे कर रहे हो एक्स्ट्रा, अठारह हज़ार छः सौ बाईस। तो अठारह हज़ार छः सौ बाईस is your total interest. तो ये तो टोटल आ गया, लेकिन हम लोग को चाहिए हर Instalment, कितना Instalment पे कर रहे हो आप, पांच, तो हर Instalment में कितना इंटरेस्ट रहेगा, that we will see. तो उसके लिए वही फॉर्मेट याद रखना है। सबसे पहले आपको लिखना है कैश प्राइस। आई बात समझ में? सबसे पहले क्या लिखना है, कैश प्राइस लिखना है। तो यहां पे मैं लिखूंगा कैश प्राइस एटी थाउजेंड, फिर उसमें से क्या माइनस करने का, डाउन पेमेंट। तो डाउन पेमेंट कितना है, Less down payment twenty one six twenty, तो बैलेंस आ जाएगा। तो बैलेंस कितना आएगा, यही फॉर्मेट हम लोग ने कैश प्राइस निकालने के लिए भी किया था, तो यही फॉर्मेट यूज़ करो इतना, तो ये आपका बैलेंस आ गया। आ गया कि नहीं आ गया? अब इसका फॉर्मेट क्या है, add interest, add interest less EMI. आई बात समझ में? Add interest less EMI. तो अब ऐड करते जाओ, अब ऐड करते जाओ इंटरेस्ट। तो सबसे पहले हम लोग इंटरेस्ट ऐड करेंगे, तो ऐड इंटरेस्ट टेन परसेंट, तो किस अमाउंट पे निकलेगा, एटी पे निकलेगा, ट्वेंटी वन पे निकलेगा, फिफ्टी एट, तो फिफ्टी एट पे निकलेगा। तो fifty eight three seventy eight into ten percent, तो कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा। तो ऐड इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ऐड कर दिया, तो इंटरेस्ट ऐड करेंगे तो अमाउंट आएगा sixty four two one six. Less E M I, तो पहला ई एम आई कितना है, पहला ई एम आई कितना है, फिफ्टी फोर फाइव हंड्रेड का, तो फिर बैलेंस आ जाएगा इतना forty eight eight one six. तो पहले ई एम आई के अंदर इंटरेस्ट देखो कितना है, पहले ई एम आई के अंदर, इसको मैं हाईलाइट कर देता येलो से, फाइव थाउजेंड एट थर्टी एट, लेकिन टोटल इंटरेस्ट कितना है अठारह हज़ार छः सौ बाईस। तो ये अठारह हज़ार छः सौ बाईस कैसे आएगा, दैट वी विल सी. तो ये तो पहला हो गया, this is your first, first E M I हो गया। ऐसे कितने ई एम आई हैं, पाँच है, तो अब इसको एक एक करके करेंगे। सेकेंड वाले में भी पहला अब करेंगे ऐड इंटरेस्ट, तो फोर्टी एट एट वन सिक्स का टेन परसेंट आएगा कितना, फोर थाउजेंड एट एट टू, ठीक है। फिर इसके अंदर क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, इतना आएगा। इन दोनों अमाउंट को ऐड करेंगे तो fifty three six ninety seven less E M I. तो ई एम आई कितना है, ई एम आई तो फिक्स है पंद्रह हज़ार चार सौ, पंद्रह हज़ार चार सौ माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा पंद्रह हज़ार चार सौ आपने माइनस किया तो आपको मिलेगा थर्टी एट टू नाइन्टी सेवन। तो सेकेंड ई एम आई पे इंटरेस्ट कितना आ गया, फोर थाउजेंड एट एट टू। आई बात समझ में? ऐसे ही आप करते जाएँगे। फिर आप अब ये सेकेंड हो गया, ये सेकेंड ई एम आई हो गया। ऐसे कितने ई एम आई हैं आपके, ऐसे कितने ई एम आई हैं, पाँच है, तो पाँच के पाँच को आपको ये करना है। आई बात समझ में? यस और नो? तो ये सेकेंड हो गया। अब थर्ड वाला, अब इसमें क्या करेंगे, ऐड इंटरेस्ट, तो ऐड इंटरेस्ट करेंगे आप टेन परसेंट, तो थर्टी एट टू नाइन्टी सेवन का टेन परसेंट कितना आएगा, थर्टी एट थर्टी, तो थर्टी एट थर्टी लिख दिया। इसको ऐड करेंगे, नीचे लिख देंगे तो आएगा कुछ फोर्टी वन समथिंग आएगा, तो forty two two one six less E M I. तो थर्ड ई एम आई आप माइनस करोगे, थर्ड ई एम आई का भी अमाउंट कितना है, पंद्रह हज़ार चार सौ। जब ये माइनस करेंगे आप तो आपको मिलेगा सत्ताईस सेवन ट्वेंटी सेवन। तो थर्ड ई एम आई में आपका इंटरेस्ट है थर्टी एट थ्री जीरो, तीन हज़ार आठ सौ तीस। तो ये तीसरा हो गया, ठीक है। ऐसी इसी तरीके से अब चौथा ई एम आई आएगा, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, ऐड इंटरेस्ट टेन परसेंट, तो इसका आएगा twenty six seven three. Balance amount पे लिखने का, जो ऊपर रहेगा ना उसके ऊपर, तो इस अमाउंट पे इंटरेस्ट निकलेगा। फिर आप इसको ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा इतना अमाउंट। फिर आप क्या करोगे, लेस ई एम आई, तो लेस ई एम आई कितना है, लेस ई एम आई कितना है 15,400, तो ये माइनस करेंगे आपको बैलेंस मिल जाएगा, तो बैलेंस आ जाएगा 14,000। अब ये, ये फोर्थ थर्ड Instalment पे आपका कितना है, सॉरी फोर्थ Instalment पे कितना इंटरेस्ट आया, 2673। अब क्या करने का, अब नेक्स्ट आपका ऐड इंटरेस्ट, तो ऐड इंटरेस्ट करेंगे कितना, 10%, तो ये 14,000 का 10% 1400 आएगा, इसको ऐड करेंगे आप तो 15,400, फिर लेस ई एम आई, तो लेस ई एम आई आएगा, सेम अमाउंट है तो 15,400, तो बैलेंस कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पे बैलेंस कितना आ जाएगा, नील आ जाएगा। आई बात समझ में? तो ये है। तो फोर्थ Instalment पे मतलब फिफ्थ ई एम आई पे इंटरेस्ट कितना आया, 1400। आई बात समझ में? यही फॉर्मेट हम लोग ने कहाँ यूज़ किया था, कैश प्राइस कैलकुलेट करने के लिए। फिर से बता देता हूँ, सबसे पहला क्या करने का, कैश प्राइस लेने का, उसमें से डीपी माइनस करने का, डीपी माइनस करने के बाद जो बैलेंस आएगा उसके ऊपर ऐड इंटरेस्ट, ये फॉर्मेट याद रखो, add interest less EMI, add interest less EMI, और add interest less EMI, add interest less EMI, ऐसे करते जाओ, जितने भी इंटरेस्ट आएँगे उनको अलग से लिख लो। अब अलग से लिखेंगे तो पहला है 5838, दूसरा है 4882, तीसरा है 3830, नेक्स्ट इज 27 2673 और लास्ट वन है 1400। अब इसका टोटल कर लेंगे आप तो वो 18,000 समथिंग जो आया था उससे मैच होना चाहिए। ये देखो आया 18,623 और ऊपर कितना आया था 18,622। एक रुपये का डिफरेंस है या 10-20 रुपये का डिफरेंस है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। तो ये हो गया आपका। तो this is called the total interest calculation, और हर एक Instalment पे इंटरेस्ट कैसे निकालना है वो दिखा है हम लोग। आई बात समझ में? तो ये फॉर्मेट आप याद रखो, ये फॉर्मेट बहुत काम आने वाला है, चाहे कैश प्राइस निकाल लो चाहे इंटरेस्ट निकाल लो, यही फॉर्मेट से हम लोग करते हैं, ठीक है। तो एक बार और दो, दो तीन बार इसको आप रेफर करो, प्रैक्टिस करो, कुछ डाउट आएगा तो प्लीज़ कमेंट, ठीक है। And please like and subscribe for more videos. Thank you.